Hello everyone, good afternoon and welcome to Government Private Job Alerts. तो गाइज़ आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आपके SSC CGL tier 3 के बारे में। जैसे कि दो एग्ज़ाम्स, दो आपके दो टायर्स थे वो ऑलरेडी हो चुके हैं। उसके बाद जो आपका थर्ड टायर है ये आपका descriptive एग्ज़ाम था। इसके बाद जो आपका टायर 4 होगा, या आप स्किल टेस्ट बोल लीजिए या टाइपिंग टेस्ट बोल लीजिए, वो उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो पहले अभी हम डिस्कस करते हैं टायर 3 के बारे में, क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम था वो आज कंप्लीट हो चुका है। आपकी 6th ऑफ फेब है आज, और इसमें इस वीडियो में हम सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। फॉर एग्जांपल आपका exam analysis क्या था, उसके बाद जो भी आपके क्वेश्चंस पूछे गए थे descriptive एग्जाम में क्या आए थे, क्योंकि देखिए सिलेबस तो आप लोगों को पता होगा, आपके टोटल 4 टॉपिक्स होते हैं, एसे लेटर एप्लीकेशन जो आपके सिलेबस होता है। उसके साथ साथ देखिए जो दो एग्जाम्स में आपके दो क्वेश्चंस आते हैं सिर्फ एग्जाम में, तो उसी के बारे में बात करेंगे, क्या क्या आपके पूछे गए थे, क्या एसे आया था, क्या लेटर आया था, क्या प्रेसी आया था, और उसके बाद फिर हम डिस्कस करेंगे आपके क्या क्या क्वेश्चंस आए थे और उनकी वर्ड लिमिट क्या थी और किस टाइप में आपके क्वेश्चन थे, क्या उनका डिफिकल्टी लेवल था, क्या जैसे क्या था कि लास्ट टाइम आपका क्या आया था, काफ़ी ज़्यादा जो इन्वायरमेंट के ऊपर कोई एग्जाम आ गया था तो वो थोड़ा सा डिफिकल्ट था, लेकिन इस बारे में बात करेंगे क्योंकि स्टूडेंट से भी बात की है। तो अब चलिए डिस्कस करते हैं। तो देखिए जो आपके दो क्वेश्चंस आते हैं, I think आप सभी को पता होगा, 100 मार्क्स का आपका पेपर होता है, 50-50 आपके दो क्वेश्चंस आते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन आपका था वो था आपका एसए था, जिसमें कि आपकी 250 वर्ड्स आपकी वर्ड लिमिट थी। देखिए 250 वर्ड लिमिट थी आपकी। और देखिए काफ़ी स्टूडेंट्स को यही डाउट है कि हमने 260 कर दिए, 265 कर दिए, 270 कर दिए, तो क्या हमारा चेक होगा क्या नहीं होगा। तो देखिए प्लस माइनस टेन आपकी 10% आपका क्या होता है, वर्ड लिमिट अलाउ होती है। तो 25 का आप देख लीजिए, 250 का 10% 25 होता है, तो 25 प्लस और 25 माइनस आप अलाउड हो। उसके बाद अब हम बात करते हैं आपका क्या आपका क्वेश्चन था। तो देखिए क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा इजी था और I think ये ऐसा कोई भी स्टूडेंट नहीं होगा जो भी प्रिपरेशन कर रहा था सीजीएल की या descriptive की जिन्हें इस क्वेश्चन के बारे में नहीं पता होगा। और देखिए ये I guess सबने ही ट्राई कर लिया होगा और इवन एक बारी लिख के भी देख लिया होगा जिस बारे में बात कर रहे हैं, effect of COVID nineteen on the life of India. तो इंडिया का जो भी कोविड नाइन्टीन का इफेक्ट था और क्या क्या प्रॉब्लम्स थी, क्या क्या लाइफ चैलेंजेस, चैलेंजेस थे, या आप कुछ भी ऐड कर सकते हो इसमें। देखिए 50 नंबर का आपका क्वेश्चन था और इसमें क्या था आपका 250 वर्ड्स का वर्ड लिमिट थी और आपका टॉपिक जैसे कि हमने आपको बताया क्वेश्चन 1 ये था। इसमें आप क्या कर सकते थे, देखिए बैकग्राउंड हो गया आपका, कहाँ से आया था कोविड नाइन्टीन, क्या हुआ था, कैसे स्प्रेड हुआ था, वायरस के बारे में आप थोड़ा सा बता सकते थे। ये हो गया बैकग्राउंड, इंट्रोडक्शन थोड़ा सा दे सकते थे आप, और उसके बाद आप कुछ भी अपना एनालिसिस स्टार्ट कर सकते थे। और I guess आप लोगों के पास काफ़ी सारे टॉपिक्स होंगे, प्लेंटी ऑफ पॉइंट्स होंगे मेंशन करने के लिए, बिकॉज ये I think one of the easiest topic था जो भी सीजीएल ने इस बारी दिया हुआ है। तो ये था आपका पहला क्वेश्चन एस्से के बारे में, और आई गेस इस क्वेश्चन में किसी को भी शायद कोई डाउट आया होगा या कोई थोड़ी बहुत भी प्रॉब्लम आई होगी, बिकॉज जो स्टूडेंट भी तैयारी नहीं करके गया होगा, मैं बेट कर सकता हूँ उन्होंने भी आसानी से इस जो टॉपिक था इसके बारे में कुछ ना कुछ अच्छा लिख ही दिया होगा। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। देखिए 50 नंबर का ये हो गया आपका, ये आपका पहला क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं तो देखिए मोस्टली क्या था कि लेटर आते थे, लेकिन लास्ट टाइम आपका प्रेसी आया था और इस बार भी आपका प्रेसी ही आया है, लेटर नहीं आया है आपका। तो अगला क्वेश्चन जो है हमारा उसमें हम प्रेसी के बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए प्रेसी आया था आपका और आपको 80 से 90 वर्ड्स में लिखना था। अब देखिए फिर से यही डाउट आएगा स्टूडेंट्स का कि हमने 100 वर्ड्स लिख दिया, 105 वर्ड्स लिख दिया या 875 वर्ड्स लिख दिया तो कोई दिक्कत होगी या नहीं होगी। तो देखिए प्लस माइनस फाइव जो आपका 10% होता है ये आपका प्लस माइनस टेन परसेंट हो जाएगा। और देखिए 80 से 90 वर्ड्स के बीच में आपको लिखना था। उसके बाद देखिए टॉपिक क्या था, टॉपिक देखिए थोड़ा सा मैं आपको हिंदी में समझाने की कोशिश करूँगा। टॉपिक आपका था इंटॉक्सिकेंट्स या जो आपके साइकोट्रॉपिक जो ड्रग्स होते हैं। मतलब इन्होंने क्या था कि जो आपका प्रेसी था जो हमें लिखना था उसमें क्या था कि जैसे डिकेड्स चेंज हो रहे हैं, जो इनटेकिंग है या जो कंजम्पशन है ड्रग्स की, या आप बोल सकते हो गांजा वगैरह जो भी आपके इंटॉक्सिकेंट होते हैं, इनकी जो आपकी यूसेज है वो बढ़ती जा रही है। पहले क्या था कि थोड़ा सा लेते थे, ओकेजनली थोड़ा बहुत कंज्यूम करते थे, लेकिन जैसे जैसे नाइनटीन सेंचुरी पास होती गई तो क्या है कि इसका इंटेक काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया और अभी क्या है कि कोकेन वगैरह भी लोग यूज़ करने लगे हैं। तो देखिए ये ही जो हम आपको बता रहे हैं ये ही आपका पैसेज था कंप्लीट, जो भी हमने आपको हिंदी में बताया यही आपका पैसेज था, आपको इसे ही डायरेक्ट 80 से 90 वर्ड्स में लिखना था। और देखिए अगर आपने प्लस माइनस टेन परसेंट फॉलो किया है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। इत-, मेरा मतलब है कहने का कि 90 प्लस 9, क्योंकि 10% हो जाएगा 9, 99 वर्ड्स, 100 वर्ड्स, 101 वर्ड्स आपने किया है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप वर्ड लिमिट में हो, आपका पेपर बिल्कुल चेक होगा। और यहीं पे आप लोअर लिमिट देख लीजिए, आई गेस लोअर लिमिट तो किसी ने भी टच नहीं की होगी, तब आगे ही चलते हैं। तो अगर 10% आप देख लीजिए तो 72 से आप अगर 99 तक कर रहे हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, 72 से 99 तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। इतने वर्ड्स में अगर आपने किया तो आपका पैसेज डेफिनेटली चेक होगा। उसके बाद देखिए ये जो आपका था, जो आपकी हेडिंग थी, और देखिए एक और डाउट क्या है स्टूडेंट्स का कि वो पूछते हैं कि हमने हेडिंग्स में जैसे 5 वर्ड्स लिखे, 6 वर्ड्स लिखे और उसके बाद जो भी हमारा टोटल हमारा प्रेसी था, तो क्या जो आपकी हेडिंग्स हैं वो भी काउंट होती है? जी नहीं। देखिए हेडिंग जो होती है आपकी वो काउंट नहीं होती, क्योंकि उसमें लिखा होता है कि गिव द डिटेल आपका title and write in 80 to 90 words. इसका मतलब जो आपका टाइटल है ये अलग होता है और जो 80 टू 90 वर्ड्स में आपको मेंशन करना है, जो आपको लिखना है, राइटिंग करनी है, वो अलग होता है। इसका मतलब आपको जो ये आपके फॉर एग्जांपल अगर आपका ये हेड, हेडिंग है, मीन इंटॉक्सिकेंट्स यूज़ कर लीजिए या साइकोट्रॉपिक ड्रग्स यूज़ कर लीजिए and usage increase in decades, ये आपका जैसे टाइटल हो गया। फॉर एग्जांपल हम तो आपको एग्जांपल दे रहे हैं, जो भी हमने देख के लगा हमने उसका टाइटल दे दिया है। आपका अलग टाइटल होगा, नो डाउट, कोई दिक्कत नहीं है सच। और यहाँ पे इंटॉक्सिकेंट्स या साइकोट्रॉपिक ड्रग्स वगैरह कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं दोनों में से। और जैसे ही हो गया आपका फॉर एग्जांपल ये पाँच वर्ड्स का हो गया, तो अगर आपने हंड्रेड वर्ड्स यूज़ किए हैं दैट मीन्स आपने hundred minus five ninety five words ही लिखे हैं। तो अभी भी अब अगर आपको कोई डाउट है या कोई सजेशन है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसके साथ साथ अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, बिकॉज अभी हम आपकी जो कट ऑफ्स हैं, सी जी एल की कट ऑफ हो गई, साथ साथ आपकी जो सी पी ओ ट्वेंटी ट्वेंटी की कट ऑफ हो गई, देखिए नाइनटीन का रिजल्ट आ चुका है और ट्वेंटी की जो भी कट ऑफ होगी, एक्सपेक्टेड कट ऑफ होगी, वो भी हम लेकर आएंगे। साथ साथ हम सी जी एल की जो आपकी ट्वेंटी ट्वेंटी की कट ऑफ होगी वो भी लेकर आएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट.